Conditional formatting के इस एडवांस्ड वीडियो में आपका स्वागत है, जहां पर मैं आपको बताने वाला हूं कि formula based conditional formatting कैसे लिखते हैं और कैसे बनाते हैं। इसका यूज केस क्या है वो भी बताऊंगा, जहां पे I will show you how to highlight the entire row based on the cell values. मैं आपको पहले एक डेमो दिखा देता हूं। मान लीजिए आपके पास काफी सारे एम्प्लॉइज के नाम हैं, उनके डिविजन्स के नाम हैं, और येलो सेल में आप जिस डिविजन्स को लिखते हैं उन डिविजन्स के जितने एम्प्लॉइज हैं उनके रोज को कलर अपने आप लग जाना चाहिए, राइट? ये आपके एमआईएस ट्रैकर बनाने में काफी मदद करता है, जहां पे आप कुछ भी ऑप्शंस येलो सेल से चूज करेंगे तो उनको पूरा रो आपको हाईलाइट देखने को मिलेगा। लेकिन पहले ही बता दूं, यहां जो आज हम ट्रिक इस्तेमाल करने वाले हैं वो conditional formatting के नए रूल के तहत लास्ट ऑप्शन जो है, यानी कि use a formula to determine which cells to format, इसका इस्तेमाल करेंगे। इसकी खास बात यह है कि जो भी यहां फॉर्मूला आप लिखो उसका अल्टीमेट आंसर ट्रू या फॉल्स होना चाहिए। अगर ट्रू होता है तो कलर अप्लाई होगा, अगर ट्रू नहीं होता है यानी कि फॉल्स तो कलर नहीं अप्लाई होगा। तो बताना चाहूंगा कि हमारे लॉजिकल स्टेटमेंट्स में काफी सारे ऐसे फॉर्मूला है जहां पे अगर मैं दो नंबर्स को कंपेयर करता हूं तो मुझे ट्रू या फॉल्स मिल सकता है। यही सेम चीज आप चाहें तो इफ या एंड या और फंक्शन से भी लिख सकते हैं। तो आइए देखते हैं स्टार्टिंग से इस टेक्निक को कैसे अप्लाई करें। सबसे पहले एक चीज मैं आपको बताता हूं, यहां पर मुझे कलर सिर्फ उस सेल्स में नहीं लगाना जहां पर डिवीजन पाया जाए, मुझे कलर पूरे के पूरे रो में लगाना है। और ये मैं इसलिए अलग से कह रहा हूं बिकॉज हम में से बहुत जन हैं जो कहेंगे, hey why don't we simply select the data, conditional formatting में जाइए, जाइए न्यू रूल में और सेकेंड ऑप्शन को चूज कर लीजिए, यानी कि cell value should be equal to this yellow cell, और अगर ऐसा है तो आप एक छोटा सा ब्लू कलर दे सकते हैं। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है, यहां पे इस एरिया का हर एक individual cells, right, will be compared to this yellow cell. तो हर सेल अपने बारे में सोचेगा, अपने पूरे रो के बारे में नहीं सोचेगा। और उसका नतीजा यह है कि जब आप ओके करोगे तो आपको सिर्फ वो सेल कलर मिलेगा जहां पे आरएडी है। अगर आपने नाम में आरएडी लिखा तो वो भी ब्लू कलर हो जाएगा। मुझे ऐसा काम नहीं चाहिए। तो आइए देखते हैं ये काम कैसे अचीव करें।
सबसे पहले मैं कुछ स्टेप्स को बहुत स्पेसिफिकली कहूंगा, तो बड़े ध्यान से सुनना। मैंने डेटा को चूज करना है from the eighth row excluding the header row. वापस दोबारा रिपीट करता हूं, कंट्रोल ए प्रेस करोगे तो हेडर रो भी चूज हो जाता है, आपको हेडर रो चूज नहीं करना है। उसके नीचे जितने भी डेटा है उनको चूज कीजिए। यह है पहला स्टेप। ऐसा इसलिए बिकॉज कलर पूरे रो में होना चाहिए। दूसरा स्टेप, आप जाओगे conditional formatting में, न्यू रूल में और लास्ट ऑप्शन में जाओगे। यह तब इस्तेमाल किया जाता है जब डिसीजन मेकर हो एक सेल, लेकिन अफेक्ट पूरे रो में होना चाहिए, यानी कि एक जन डिसाइड करे कि पूरे रो या पूरे कॉलम में कलर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। करेक्ट? अब format values where this formula is true, यानी कि यहां जो भी फॉर्मूला आप लिखो उसका आंसर ट्रू या फॉल्स में जरूर होना चाहिए। तो मैं लिखता हूं इक्वल टू, इस येलो सेल को चूज करता हूं और ध्यान से देखिएगा इस येलो सेल पे लगा है dollar, dollar B, dollar three, यानी कि इस येलो सेल को आपको अलग-अलग डिवीजन से कंपेयर करना है। और कंपेयर करते वक्त मैं नहीं चाहता ये येलो सेल का रेफरेंस नीचे की तरफ आ जाए जो कि है ब्लैंक सेल, लेकिन ऑन द ऑपोजिट साइड ये इंडिविजुअल सेल्स हर सेल के नीचे जाना चाहिए ताकि आप उसे कंपेयर कर सको। In other words, you should be able to compare HFD with RAD, the cell RAD with RAD, the cell HFD with RAD again, and ये हर एक सेल इस येलो सेल से कंपेयर होना चाहिए। इसलिए मैं लिख देता हूं equal to this yellow cell is that equal to this cell. अब ध्यान रखिएगा, मैं चाहता हूं कि ये हर एक सेल पे कंपैरिजन लागू हो और ये नीचे आने के लिए सेल रेफरेंस में 8 के पहले का जो डॉलर है आप वो हटा दीजिए ताकि 8 से 9, 9 से 10 बन जाए। Dollar before C is important because मैं नहीं चाहता कि ये comparison of RAD should be done with column D और कॉलम बी और column A. It should only and only be done with column C. तो अगर आपने डॉलर में कहीं गलती की तो आपका ये आंसर नहीं आएगा। मैं 2 सेकंड के लिए पॉज करता हूं ताकि आप देख सको। अब ये करने के बाद फॉर्मेट और कलर में एक light blue and okay and okay, there you go. Now when I put in C D F D, आप देख रहे हो सी डी एफ डी वाले जितने भी सेल्स हैं उन्होंने डिसाइड कर लिया है कि उनकी पूरी रो कलर हो जाएगी और ये आपको ट्रैक करने में बहुत मदद करेगी। सो एक बार झट से दिखा देता हूं। Clear rules from the entire sheet, choose from the eighth row that is below the header, Go to conditional formatting, new rule, last option, और यहां पे जो भी लिखें आप फॉर्मूला का आंसर या तो ट्रू हो या फॉल्स हो, यानी कि equal to this yellow cell जो कि पूरा का पूरा फ्रोजन है, is that equal to the first cell, because आपने एट्थ रो से चूज किया इसलिए एट्थ रो का ही आप डिवीजन लेंगे, नाइन्थ या सेवेंथ का नहीं लेंगे। और ध्यान रहे ये कंपैरिजन हर सेल के नीचे आना चाहिए, इसलिए dollar before eight is not needed, ताकि C nine, C ten, C eleven बन सके। Dollar before C is important ताकि कॉलम डी या बी या ए से कंपैरिजन ना हो और सिर्फ और सिर्फ कॉलम सी के साथ ही कंपेयर किया जाए। फॉर्मेट के नाम पे कलर आप कुछ भी दे सकते हैं, okay and okay, and this is what you are able to get. बाद में आप चाहें तो इस येलो सेल में ड्रॉप डाउन भी लगा सकते हैं। For example data, data validation, allow any list, यहां दो नाम लिखता हूं फिलहाल एग्जाम्पल के लिए, C D F D comma R A D. आप चाहें तो और भी लिख सकते हैं, फिलहाल ओके करता हूं और आप देखिए क्या मिलता है मुझे। यस, और भी एडवांस्ड conditional formatting के टेक्निक्स अगले वीडियो में।